Much ado about nothing, ऊंची दुकान फीकी पकवान, या ये कह सकते हैं खोदा पहाड़ निकली चुहिया। I am Bharat Sahani. Today we will learn about noun and gender. Gender, gender, gender means समझ रहे हैं ना? gender मीन्स होता है लिंग, लिंग मीन्स होता है सेक्स, मतलब जिसके थ्रू हम जानते हैं कि फला स्त्री है या पुरुष है या दोनों नहीं है या ये तीनों नहीं है। मतलब अब आपको पता चलेगा कि जो gender होता है वो चार प्रकार का होता है। एक जो होता है मैस्कुलिन gender, जिसको हम मेल कहते हैं। एक होता है फेमिनाइन gender, जिसको फीमेल कहते हैं। एक होता है कॉमन gender और एक होता है न्यूट्रल gender. समझ रहे हैं ना? तो जो मैस्कुलिन gender होता है उसका मतलब होता है पुरुष। पुरुष समझ रहे हैं ना, मर्द, मर्द समझ रहे हैं ना। जैसे इसमें थोड़ा सा ऐसे डिफाइन कीजिए कि खास करके हम लोग ये नहीं जान पाते हैं कि दिया गया जो Noun है यह स्त्री है कि पुरुष है। कभी-कभी हिंदी में होता है, english में तो आज क्लियर हो जाएगा अगर आप पढ़ रहे हैं तो। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि ये जो लेसन है और इसके पहले का जो लेसन है Noun एंड नंबर, तो noun and number, noun and gender, ये दो चैप्टर ऐसे हैं जो english के एग्ज़ाम में खास करके जो एसएससी हैं, सीडीएस है, एनडीए है, सीपीओ है, बैंक क्लर्क है, TET है, इन सबों में अक्सर ये पूछता रहता है, टीजीटी पीजीटी में भी। तो ये दोनों लेसन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं कंपटीशन की दृष्टि में। लेसन छोटे भी हैं, आपको जल्दी आ भी जाएगा, कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा और इम्पॉर्टेंट भी हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि gender हम पहचान नहीं पाते हैं। कैसे? जैसे लोग कहते हैं कि हाथी जाती है, तो हाथी जाती नहीं है, हाथी जाता है, क्योंकि जो हाथी है वो मैस्कुलिन gender है, यानी कि मेल होता है। जो हथनी होती है वो फीमेल होती है, तो वो फेमिनाइन gender होती है। बात समझ रहे हैं ना? तो हिंदी में तो थोड़ा सा अलग है, हिंदी को हम अलग रखते हैं, लेकिन english में थोड़ा सा अलग है। तो अब हम बात करते हैं जो मैस्कुलिन gender होता है ये पुल्लिंग होता है। जैसे इसमें क्लियर होता है कि ये पुल्लिंग ही है। जैसे मान के चलिए डॉग, कुत्ता, तो कुत्ता जो है मैस्कुलिन gender होता है, मेल होता है। अगर कुतिया कहेंगे तो फीमेल हो जाएगी, यानी कि फेमिनाइन gender. अब देखिए फादर, ब्रदर, अगर यहीं आपने सिस्टर कह दिया तो वो फेमिनाइन gender हो गई।
ठीक है। अगर आपने गर्ल कह दिया तो फेमिनाइन gender हो गई, मदर कह दिया तो फेमिनाइन gender हो गई। अगर फादर कहेंगे तो फेमिनाइन gender है, पिताजी स्त्री हैं क्या? नहीं ना। तो जब पिताजी पुरुष हैं तो मैस्कुलिन gender हो गया, मेल हो गया। जब आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें भी यम करके देता है और यफ करके देता है, तो यम का मतलब मेल और यफ का मतलब फीमेल, ठीक है। अब कॉमन gender जो होता है, कॉमन gender थोड़ा सा उलझाने वाला है कि कॉमन gender ये पता नहीं चलता कि ये स्त्री है कि पुरुष है, तो ऐसी स्थिति में वो कॉमन gender होता है। जैसे लोग कहते हैं कि फला के घर बच्चा पैदा हुआ है, तो बच्चा पैदा हुआ है, बच्चा पैदा हुई है, ऐसा होता है ना, बच्चा बच्ची कर देते हैं लोग, लेकिन वास्तव में जो बेबी होता है वो कॉमन gender होता है, क्योंकि बेबी पता ही नहीं चलता कि बेबी स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, मतलब फेमिनाइन gender है या मैस्कुलिन gender है, ठीक है। अब जो कॉमन gender होता है, जैसे हमारे टीचर ने पढ़ाया तो टीचर वो लेडीज थी कि जेंट्स थे ये नहीं पता चल रहा, तो कॉमन gender. डॉक्टर ने दवा दिया तो डॉक्टर ने दवा दिया, डॉक्टर स्त्रीलिंग स्त्री थी कि पुरुष थी, तो ऐसी स्थिति में वो कॉमन gender हो जाता है, ठीक है। जो न्यूटर gender होता है, खास करके ये निर्जीव होता है, तो ये न्यूटर gender होता है। तो इसमें एक जो आता है वो दिमाग में बना रहता है, सुने हैं ना आप, छक्का है ना, हिजड़ा, किन्नर, तो ये जो होते हैं किस में रखे जाते हैं? E U N U C H, E U N U C H, eunuch means होता है हिजड़ा, और neuter N E U T E R, neuter means होता है किन्नर, और C E N T A U R centaur, centaur means भी होता है किन्नर। तो जो किन्नर होते हैं, जो हिजड़ा होते हैं, छक्का तो नहीं होता है, छक्का कोई वर्ड ही नहीं है, वो तो छक्का वो होता है जब हम लोग मारते हैं क्रिकेट खेलते हुए तो वो होता है सिक्स, उसका मतलब कुछ नहीं होता है। तो जो न्यूटर होता है, सेंटार होता है और इनक होता है, ये अब इस समय फेमिनाइन gender में आ रहे हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा आदेश दिया है, ठीक है, ये मैटर नहीं है। एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, जो एग्जाम में पूछा जाएगा उसका मैं वर्ड पावर यहाँ लिख दूंगा, मीनिंग लिख दूंगा, आपको उसे रटना पड़ेगा और मेरा काम उसे समझाना पड़ेगा, ठीक है। तो gender कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के, आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं कुछ gender ऐसे होते हैं जो हमें पता ही नहीं चलता कि ये फेमिनाइन gender होंगे कि मैस्कुलिन gender होंगे कि न्यूटर gender होंगे या फिर कॉमन gender होंगे। कुछ Noun जो अपने ब्यूटी, सुंदरता, सॉरी ग्रेसनेस, सौम्यता और जेंटलनेस, जेंटलनेस सज्जनता के लिए जाने जाते हैं, उन्हें फेमिनाइन gender में रखा गया है। ठीक है, मैंने यहाँ लिखा है, थोड़ा सा देख लीजिए। द मून, चंद्रमा जो है ये सुंदरता के लिए जाना जाता है, अपनी कामनीयता के लिए, ग्रेसनेस के लिए जाना जाता है, तो ये स्त्रीलिंग में रखा गया, फेमिनाइन gender है। द अर्थ, पृथ्वी फेमिनाइन gender, प्रकृति नेचर फेमिनाइन gender, फ्लैटरी चापलूसी भी फेमिनाइन gender, स्प्रिंग जैसे लोग कहते हैं धरती हिल रही है, हिंदी में भी ये स्त्रीलिंग है और english में भी फेमिनाइन gender है। स्प्रिंग वसंत ऋतु, होप उम्मीद आती है, ठीक है, तो इसके लिए वर्चू गुण, चैरिटी दान, ह्यूमिलिटी नम्रता, मर्सी दया, फेथ विश्वास, पीस शांति, शिप जहाज, रिवर नदी, नेशन राष्ट्र, जीलसी ईर्ष्या, लिबर्टी आज़ादी, फेम यश, सिटी शहर, कंट्री देश, कार कार ही होता है, मॉडेस्टी संकोच, शर्म, हया, ट्रेन ट्रेन तो जानते हैं रेलगाड़ी, प्राइड गर्व या घमंड, ट्रूथ सत्य, जस्टिस न्याय। इसमें और भी हैं जो फेमिनाइन gender में आते हैं। ये हमें याद हो जाना चाहिए, इसलिए याद हो जाना चाहिए क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में पूछ देता है कि द मून gender कौन सा है, उसमें चार ऑप्शन दे देगा, feminine gender, masculine gender, common gender या न्यूट्रल gender. तो ये चीज़ें हमें याद रखना है। कुछ noun ऐसे होते हैं जो पावर, स्ट्रेंथ, एनर्जी के स्रोत होते हैं या उसको एक्सप्रेस करते हैं, उनको मैस्कुलिन gender में रखा गया है। जैसे द सन सूरज, time समय, डेथ मृत्यु, विंटर ठंडी, विंड हवा, विंड देखिए दो बार हो गया है, सो सॉरी, समर गर्मी, थंडर गड़गड़ाहट, ओशियन समुद्र, लव प्रेम, वार युद्ध और वाइन शराब। तो ये सब पुल्लिंग हैं क्योंकि बड़ा बल देते हैं। वाइन जो है मैस्कुलिन gender है, क्यों? क्योंकि पीने के बाद जो है स्ट्रेंथ आ जाता है ना काफ़ी, ठीक है। अब दूसरा जो होता है, कुछ हम लोग ऐसे देख लेते हैं जो लेडी होता है, लेडी जैसे हम लेडी एडजेक्टिव के रूप में कब लगा सकते हैं, जैसे हम लेडी डॉक्टर नहीं कह सकते, वुमेन डॉक्टर कहेंगे लेकिन लेडी डॉक्टर नहीं कह सकते हैं। लेकिन अगर वही कोई व्यक्ति जो सोशल वर्कर के रूप में हो या बहुत फेम हो तो वहाँ हम लेडी लगा सकते हैं, जैसे लेडी डायना, लेडी मैकबेथ, ठीक है। तो इन सबों के पहले जो सोशल वर्कर हैं उनके पहले हम लेडी लगा सकते हैं, लेकिन बाकी जगह वुमेन लगाना पड़ेगा।
बहुत से Noun ऐसे होते हैं जिसमें वो मैस्कुलिन gender में रहते हैं, यानी कि मेल रहते हैं, और उनमें ई डबल एस लगा करके उन्हें फेमिनाइन gender बनाया जाता है। जैसे poet, poetess, actor, actress, mister, mistress, manager, managers. तो ऐसे भी होते हैं जिसमें मेल में ई डबल एस लगाकर उन्हें फीमेल बना दिया जाता है। लेकिन बहुत से वर्ड ऐसे इंपॉर्टेंट हैं जो एग्जाम में, जैसे टीईटी के एग्जाम में, एसएससी में, टीजीटी में, पीजीटी में, क्लर्क, बैंक क्लर्क में, इसमें पूछे जाते हैं, तो उसको मैंने लिख दिया है और मुझे लगता है कि आपको याद कर लेना चाहिए। जैसे देखिए मैंने यहाँ कुछ चार्ट लिख दिया है, अभी और है और ये याद हो जाएगा, आसानी से याद हो जाएगा। जैसे मॉन्क मीन्स होता है सन्यासी, तो नन मीन्स होता है सन्यासिनी। ये मॉन्क बहुत होता है, कई तरह से होता है, कई मीनिंग होते हैं मॉन्क के, इसलिए मैंने इसको लिख दिया है। विडोर मीन्स होता है विधुर, विधुर समझ रहे हैं ना, एक विडो होता है विधवा, विधवा मतलब जिसका पति मर जाता है और विडोर जिसकी पत्नी मर जाती है, ठीक है। तो ये विधुर है और वो विधवा है। ब्राइड ग्रूम, ये जाना पहचाना वर्ड लग रहा होगा आपको। ब्राइड ग्रूम मीन्स होता है दूल्हा और ब्राइड मीन्स दुल्हन। लैड मीन्स होता है लड़का और लैस मीन्स होता है लड़की। लेकिन लैड और लैस जो प्रयोग किया जाता है वो खास करके, आ, कुंवारे लोगों के लिए पस-, आ, प्रयोग किया जाता है जिनकी शादी नहीं होती है। अच्छा, एक और वर्ड है बैचलर। बैचलर मीन्स भी कुंवारा होता है। तो जो बैचलर का बैचलर वर्ड यूज किया जाता है वो मैस्कुलिन gender के लिए यूज किया जाता है, और जो वर्जिन, वर्जिन मीन्स होता है कुंवारी, तो ये फेमिनाइन gender के लिए यूज किया जाता है। लेकिन आजकल जो प्रचलन में है वो वर्जिन मेल के लिए और फीमेल दोनों के लिए यूज किया जा रहा है, और बैचलर मेल के लिए और फीमेल के लिए दोनों के लिए यूज किया जा रहा है। लेकिन बैचलर एक डिग्री भी होती है जो सबके लिए होता है, कॉमन होता है, ठीक है। लवर मीन्स होता है प्रेमी, बिलव्ड मीन्स होता है प्रेमिका। शेक्सपियर की बुक आप जब पढ़ेंगे तो बिलव्ड उसमें ज़्यादा आता है। विजार्ड मीन्स होता है जादूगर और विच मीन्स होता है जादूगरनी। विच मीन्स चुड़ैल भी होता है। स्टैग, स्टैग मीन्स होता है हिरन, हिरन का मतलब नर हिरन, ठीक है। और हिंड मीन्स होता है हिरनी। गैंडर मीन्स होता है हंस, ये टीटी एग्जाम में पूछा हुआ था और टीजीटी में भी पूछा हुआ था। गैंडर मीन्स होता है हंस यानी कि नर हंस, और गुज मीन्स होता है हंसिनी। डार्क मीन्स होता है जो भी होता है, डक मीन्स तो बतख जानते हैं ना, तो जो ये डक है ये फेमिनाइन gender है, मतलब स्त्रीलिंग है, और डार्क जो है ये पुल्लिंग है यानी कि मेल gender है। बट, आ, इसका मीन्स होता है डक मीन्स, डार्क मीन्स होता है, डार्क मीन्स होता है नर बत्तख। कोल्ट मीन्स होता है घोड़े का बछड़ा और फीली मीन्स होता है घोड़े की बछड़ी। तो ये फेमिनाइन gender है और ये मैस्कुलिन gender है। बक मीन्स होता है नर खरगोश और डो मीन्स होता है मादा खरगोश। फॉक्स मीन्स तो जानते हैं लोमड़ी होता है। लोमड़ी अगर कहेंगे फॉक्स तो वो मेल होता है। विक्सेंस मीन्स होता है, क्या कहा जाएगा, लोमड़ा कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा मुझे नहीं पता, लेकिन आप जान लीजिए कि फॉक्स मीन्स लोमड़ी तो विक्सन मीन्स हो जाएगा मादा लोमड़ी, ठीक है। अगर किसी वर्ड को आप ऐसे डिफाइन ना कर पाए हिंदी में कि वो मेल है कि फीमेल है, तो आप नर और मादा लगा सकते हैं, ठीक है। अब लायन का, लायन मीन्स शेर होता है, तो शेरनी मतलब लायनीज, ई डबल एस आप लगा देंगे तो हो जाएगा। रैम मीन्स होता है भेड़ा और ई मीन्स होता है भेड़। अगर भेड़ आप नहीं कह पाते हैं तो मादा भेड़ कह सकते हैं। प्रिंस मीन्स राजकुमार और प्रिंसेज मीन्स राजकुमारी। जब प्लूरल इसका बनाते हैं तो सी ई केवल एक एस लगाते हैं। मास्टर मीन्स होता है श्रीमान और मिस माने होता है श्रीमती। मतलब जो मास्टर होता है ये बॉय के लिए और मिस जो होता है गर्ल के लिए यूज किया जाता है। ड्यूक मीन्स सामंत होता है और डचेज मीन्स सामंतनी होता है। डक जो ड्यूक है इंग्लैंड का एक पोस्ट है। मार्कीज मीन्स, मार्कीज मीन्स सामंत और मार्क, मार्कियोनीज मीन्स सामंतनी। सुल्तान मीन्स सुल्तान और सुल्तान का जो फेमिनाइन gender होगा सुल्ताना होगा। सिग्नोर मीन्स होता है महाशय, इटालियन लैंग्वेज है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिग्नोर मीन्स महाशय और सिग्नोरा मीन्स महाशया। पिकाक तो आप सुने होंगे, पिकाक मीन्स मोर होता है और पी हेन मीन्स हो जाएगा मोरनी, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बुल काफ मीन्स होता है बछड़ा, ठीक है। बुल काफ मीन्स बछड़ा और काउ काफ मीन्स बछड़ी। अच्छा ये एक चीज़ और है इसमें, जैसे ही देता है तो आप सी लगा देते हैं, जैसे ही गोट माने बकरा तो सी गोट माने बकरी, ठीक है। ही एलिफेंट माने हाथी तो सी एलिफेंट मीन्स हथनी। अगर ही वाला देगा तो इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो आप जान जाएंगे। ही अगर लगा है पुल्लिंग वाले में यानी कि फेम यानी कि मैस्कुलिन gender में, तो आप फेमिनाइन gender में सी लगा देंगे। तो जो ऐसा नहीं था उसको हमने लिखा। अब जैक एस मीन्स होता है गधा, गधा, और जेनी एस मीन्स होता है गधी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। एबोट मीन्स होता है मठाधीश या महंत भी कह सकते हैं, तो एबिस मीन्स हो जाएगा मठाधीशनी।
ड्रोन मीन्स होता है नर मधुमक्खी और बी मीन्स होता है मादा मधुमक्खी। ब्लूक मीन्स होता है बछड़ा और हेफर मीन्स होता है, जान लीजिए। बक मीन्स होता है हिरन और डो मीन्स होता है हिरनी। चूंकि बक इसलिए दो बार हो गया, इंपॉर्टेंट है। हार्ट मीन्स भी होता है हिरन और रो मीन्स होता है हिरनी। फ्रियर मीन्स होता है महंत या सन्यासी और नन मीन्स, देखिए पिछली उसमें भी है नन मीन्स सन्यासिनी, तो ये निश्चित रूप से ये इंपॉर्टेंट है। जो एक ही वर्ड कई बार रिपीट होता है तो इंपॉर्टेंट होता है। स्वैन मीन्स होता है गणेरिया, गणेरिया समझ रहे हैं ना, जो चरवाहे के रूप में काम करते हैं, तो स्वैन। और इसी का हो जाता है जो महिला गणेरिया होती है, जो महिला गणेरिया होती है उसे निम्फ कहा जाता है। गॉड मीन्स होता है देवता और गॉडेज मीन्स होता है देवी। मरमैन दरियाई मर्द और मरमेड मीन्स दरियाई औरत, यानी कि जलपरी हो जाएगा। और ये जलपरा तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन आप समझिए, ठीक है। वोटरी मीन्स होता है भक्त, वोटरी मीन्स भक्त और वोटरेज मीन्स भक्तिनी। स्पोक्समैन होता है जो दूसरे के लिए बोलता है और स्पोक्स पर्सन, देखिए कहीं कहीं अगर मैन आता है तो उसको आप वुमैन लिख सकते हैं। बुल एलिफेंट मीन्स हो गया कि हाथी और काउ एलिफेंट मीन्स हो गया हथनी। तो बुल और काउ लगा करके जैसे पड़वा और पड़िया यानी जो भैंस के बच्चे होते हैं उनको आप कह सकते हैं कि बुल बफेलो मीन्स पाड़ा और काउ बफेलो मीन्स पड़िया, ठीक है। बिल्ली गोट मीन्स होता है बकरा और नैनी गोट मीन्स होता है बकरी। वैसे ही गोट माने भी बकरा होता है और सी गोट मीन्स भी बकरी होती है। ट्यूटर मीन्स होता है निजी शिक्षक जो पढ़ाने आता है और गवर्नेस मीन्स होता है निजी शिक्षिका जो व्यक्तिगत पढ़ाई करता है। तो मैंने जितना इंपॉर्टेंट था उसको बता दिया, लेकिन कुछ चीज़ें जो होती हैं वो कॉमन सेंस की बातें होती हैं, जैसे everything, nothing, everyone, anyone, anybody. अगर ऐसा है तो जब प्रोनाउन का ज़रूरत पड़ता है तो उसमें ही का प्रयोग करें कि सी का प्रयोग करें, सी का प्रयोग करें, क्योंकि एवरीवन कम्स माई हाउस, प्रत्येक लोग मेरे घर आते हैं। आते हैं में स्त्री भी हो सकती है, पुरुष भी हो सकता है, यानी कि मैस्कुलिन gender भी हो सकता है, फेमिनाइन gender भी हो सकता है। तो ऐसे में थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करके जब प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं तो जब आपको समझ में नहीं आता है तो ऐसे में आप it pronoun के रूप में, इट्स पजेसिव प्रोनाउन के रूप में और इटसेल्फ।
एम्फेसिस प्रोनाउन के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, इट, इट्स और इटसेल्फ, ठीक है, जहां पता ना चले कि ये gender कौन सा है। छोटे मोटे जानवर, कीड़े मकोड़ों के लिए भी प्रोनाउन के रूप में इट का प्रयोग किया जाता है और पजेसिव एडजेक्टिव के रूप में इट्स का प्रयोग किया जाता है। तो ये कंपटीशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। Thank you so much.